में जो एक बोर्ड होता है उसको में वाला वह आपको 12 लगवाना है अगर आपका रूम बढ़ा है तो आप लोग 18 चोटे वह पावर बोर्ड होते हैं वह आपको रूम में कितने लगवाने होता है ठीक है लोग अपने रूम में मिनमम में स्विच बूट लगवा सकते हैं और आपको ज्यादा खर्चा में लगेगा और आपको सारा वर्क होने वाला है जो लोग हाउस वैरिंग का वर्क करवाना चाहते हैं यह वीडियो उनके लिए काफिता इंपोर्टेंट है तो प्लीस हमारी वी लिए को सुनो करते हैं तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर एक हमारा जूम बना हुआ है और आज किस वीडियो में हमाप लोग को यहीं बताने वाले हैं कि आपको अपने जूम में कितने स्विच साकिट और कितने स्विच बॉर्ट लगवाना चाहिए जिससे कि आप दो को कोई प्राङूम नहीं और यापको अच्छे से वरक चलता देख Hmmm कि हमारे zoom में 12 module का board लगा हुआ ठीक है तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि सबसे जो main में एक main board होता है आपके zoom में एक main board होता है वो आपको 12 module का लगवाना है ठीक है अगर आपके रूम में console light लगी है तो अच्छी बात अगर नहीं लगी है तो कोई बात नहीं आपको अपने zoom में कम से कम एक lady wolf और एक tube light देना है और एक 12 module का board लगवाना ठीक है और आपको switch जो socket होते हैं आपको इसमें 2 रखने है इससे यह होता है कि आपको mobile charging के लिए कोई problem नहीं होता है मोबाइल चार्जिंग अच्छे से कर सकते हैं तो आपको अपने zoom में जो एक board होता है उसको main वाला जो आपको 12 लगवाना है अगर आपका room बढ़ा है तो आप लोग 18 module का भी लगवा सकते हैं कोई problem नहीं है ठीक है तो इसमें आप लोग देख सकते हैं मिनमम में आपको उस board में दो सौकेट दखना है जिससे कि आप लोग अपना mobile charging कर सकते हैं कोई चीज आपको work करना हो तो आप लोग उससे कर सकते हैं कोई भी problem आपको नहीं है बट अगर आपका वदूम ज्यादा बड़ा नहीं है रूम अंदर है तो आप लोग सिर्फ 12 मॉडल का एक बोर्ट लगवा सकते हैं ठीक है मिनमम में हमारा जो मेन बोर्ट होता वो एक ही होता है ठीक है तो हमारा यहां पर भी लगा कोई दिक्कत इसमें नहीं है तो आपको यह चीज बिल्कुल ध्यान लगना आप आपको वाइरिंग करवाते समय कि आपको जो ऐसे जो मॉबाइल चार्जिंग के लिए होता वो आपको छे एंप्यार का सुछ सेक्ट रखना पड़ता ठीक है उसके बाद हमारे छोटे जो पावर बोर्ट होते वह आपको र चारिजिंग करना हाँ या कहीं पर कोई दिक्कत अगर आप लेते हैं तो अपको तो से क्रसकते हैं अपको यहां पर आप 15 समान यूज करेंगे तो हमारा यह इसुक्र जल भी सकता है इसलिए हमको यहाँ पर 16 एंपेर का switch circuit यूज़ करना है और हमारा एकदम अच्छे से work करेगा कोई भी इसमें problem नहीं है ठीक है तो आपको यह चील ब्रुकुल दिहान लखना है कि जो हमने power board होते हैं उसमें आपको 16 एंपेर का switch लगाना होता है तो cooler भी लगा सकते हैं इसलिए यहाँ पर 16 एंपेर का switch security यूज़ करते हैं और भी चीज़ें आप लोग लगा सकते हैं जैसे आपको लिप्टाप चार्ज करना कोई भी कोई भी आपको वर करना है तो आपको एक कमरे में कम से कम दो पावर बोर्ड लगाना है लगता है और वह अच्छे से लगता है ताकि मारा जलेना और अच्छे से मारा वर्क भी करता है अभी आपको बताते है कि आपको अपने रूम में AC का बोर्ड कैसे लगाना चाहिए तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पावर बोर्ड हो गया उसके बाद हमको जहां पर AC ल अब लगता है और एक LED TV तो यहाँ पर आप लूग देख सकते कि एक एक मारा एक स्विच्ट और लगा हुआ है और एक बूर लगा जिसमें दो सुर्कित और दो सुच है ठीक है क्योंकि यहाँ पर जो यहाँ पर इस लगाए इस दिवाल पर हमारी AC लग जाएगी तो इसलि यहां पर 32 एंपिये का सुच सेकल लगा है ठीक है और आपको यह दिखान ना करना अगर आपको वायरिंग हो रही है तो आपको यह बता देना कि एसी के लिए हायली स्विच लगाना है 32 एंप्यर के स्विच स्विचंट यह आपको दियान लखना है उसके वाद यह दो सुच दो सॉल विगा पूड़ा ओर एंप चेम गोर्ट होता है उसमें दो सॉकेट और दो सुच जरूर होते हैं यह चीज आपको दिहान लगना है और एक रूम में इतना चीज लगता है अगर आपको कुछ और लगवाना नहीं तो आप लोग आपको देख सकते कि हमारे रूम में बस इतने ही बोड लगे हुए ठीक है अगर आपका बज़र जादा है या आपको कुछ और लगवाना है तो आप लोग उस अस्तान पे बोड लगवा सकते कोई भी प्रावलम आपको नहीं है ठीक है और अगर हमारी वीडियो अच्छले तो प्लीस वीडियो को लाइ करते रहेंगे कोई भी कोश्चान सो नीचे कवन वक्स में जरूर टाइप करें हम नेक्ट वीडियो में इस सब्सक्राइब कोशिस करेंगे